हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विभव और आज की इस वीडियो से दोस्तों हम एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस को स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि दोस्तों आपके लिए जो आपका Term 1 का एग्जामिनेशन होगा उसके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो है। जैसा कि दोस्तों आपने देखा होगा आपके सैंपल पेपर में जो आपका CBSE के द्वारा रिसेंटली रिलीज हुआ है physical education का, तो उसमें दोस्तों आपने देखा होगा जो आपका सेक्शन नंबर बी है जिसमें दोस्तों आपसे एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो उन्हीं टाइप के क्वेश्चंस को दोस्तों हम आज की इस वीडियो से देखने वाले हैं। ये दोस्तों पूरी एक सीरीज होगी जिसमें जो आपके दोस्तों 5 चैप्टर्स आ रहे हैं Term 1 के एग्जामिनेशन में, वो दोस्तों मैं इसमें डिस्कस करूंगा। तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा मैच द फॉलोइंग का है। नॉकआउट टूर्नामेंट इसमें पूछा जा रहा है क्या है, तो इनमें से दोस्तों नॉकआउट टूर्नामेंट क्या है दोस्तों, तो नॉकआउट टूर्नामेंट इसमें से कॉन्सोलेशन टूर्नामेंट है। लीग टूर्नामेंट क्या है दोस्तों, तो league tournament round robin tournament है। कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट क्या है दोस्तों इसमें से, तो नॉकआउट कम लीग जो है वो कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट है। और चैलेंजेस क्या है दोस्तों इसमें, तो लैडर टूर्नामेंट इसमें चैलेंजेस टूर्नामेंट है। तो इसलिए दोस्तों जो ऑप्शन नंबर ए है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, जिसमें हमें लेफ्ट हैंड साइड में सभी पिक्चर्स दिए गए हैं और राइट हैंड साइड में उनके नेम्स दिए गए हैं। तो दोस्तों जो फर्स्ट पिक्चर है वो कौन सा है दोस्तों, तो फर्स्ट पिक्चर है दोस्तों हमारा टेबुलर मेथड का। सेकंड पिक्चर है दोस्तों हमारा वो है स्टेयर केस मेथड का। थर्ड पिक्चर साइकिल मेथड का। फोर्थ पिक्चर है दोस्तों हमारा नॉकआउट मेथड का। तो इसलिए दोस्तों जो ऑप्शन नंबर बी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा जो कि हमारा मैचिंग का क्वेश्चन है, deciding in advance what is to be done. इसका मतलब है दोस्तों पहले से सोचना कि हमें क्या करना है। तो ये क्या होता है दोस्तों, ये प्लानिंग होती है। What is role for technical committee, technical committee का क्या रोल होता है, technical conduct. Round robin tournament, तो राउंड रॉबिन टूर्नामेंट दोस्तों किसका दूसरा नेम है, लीग टूर्नामेंट का। एलिमिनेशन टूर्नामेंट, एलिमिनेशन टूर्नामेंट किसका दोस्तों दूसरा नेम है, वो नॉकआउट टूर्नामेंट का दूसरा नेम है। तो इसलिए दोस्तों जो ऑप्शन नंबर सी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, which statement is not correct in the statement of advantage of knockout tournament given below. इसमें से पूछा जा रहा है हमें दोस्तों ऑप्शंस में चार स्टेटमेंट दिए गए हैं जो कि दोस्तों एडवांटेज है नॉकआउट टूर्नामेंट के, लेकिन दोस्तों इसमें से पूछा जा रहा है कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है एडवांटेजेस ऑफ नॉकआउट टूर्नामेंट के लिए। तो दोस्तों एक एक करके पढ़ते हैं। A, less number of officials are needed. B, fewer days are needed to complete the tournament. C, less expenditure. D, tournament is less challenging. तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर होगा option number D, tournament is less challenging. ये जो स्टेटमेंट है दोस्तों, ये दोस्तों करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है एडवांटेजेस ऑफ नॉकआउट टूर्नामेंट के लिए, क्योंकि दोस्तों नॉकआउट टूर्नामेंट में भी जो टीम पार्टिसिपेट करती है उनको भी दोस्तों आपस में अच्छा खासा कॉम्पिटिशन देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों जो नॉकआउट टूर्नामेंट है वो भी काफी चैलेंजिंग होती है, इसलिए दोस्तों जो ऑप्शन नंबर डी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, if number of teams is 25 knockout fixture match the following. इसमें से पूछा जा रहा है हमें दोस्तों कि अगर 25 टीम्स है जो कि दोस्तों नॉकआउट टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट कर रही है, उसके रिलेटेड दोस्तों हमसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं जो कि मैचिंग में। चलिए पढ़ते हैं। नंबर ऑफ मैच, अब नंबर ऑफ मैच दोस्तों अगर 25 टीम्स पार्टिसिपेट कर रही है नॉकआउट टूर्नामेंट में, तो नंबर ऑफ मैच क्या होगा दोस्तों? तो इसका फॉर्मूला हम लगा देते हैं। फॉर्मूला है दोस्तों हमारा n minus one. N minus one में जो नंबर ऑफ टीम्स है वो क्या है दोस्तों? Twenty five. Twenty five minus one कितनी हो जाएगी? Twenty four. नेक्स्ट है दोस्तों हमारा नंबर ऑफ बाई। तो नंबर ऑफ बाई क्या होगा दोस्तों इसमें? तो नंबर ऑफ बाई क्या होगा? Next highest power of two minus number of teams. तो next highest power of two इसमें क्या हो जाएगी दोस्तों? वो हो जाएगी thirty two. Thirty two minus twenty five कितना हो जाएगा दोस्तों? सेवन। अब दोस्तों नेक्स्ट है number of round. Number of round कैसे निकलेगा दोस्तों? तो इसमें नंबर ऑफ राउंड निकलेगा two into two into two into two into two. कितना हो गया दोस्तों? फाइव राउंड्स हो गए। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा number of upper of team. इसमें कहा जा रहा है दोस्तों कि number of teams in upper half, ऐसा इसमें कहा जा रहा है। तो number of teams upper half का क्या फॉर्मूला है दोस्तों? N plus one by two. N है दोस्तों हमारा twenty five, twenty five plus one by two कितना हो जाएगा दोस्तों? ट्वेंटी सिक्स बाई टू, तो कितना हो जाएगा? थर्टीन। इस तरीके से दोस्तों हमने इस क्वेश्चन को पूरा सॉल्व कर लिया। तो इसीलिए दोस्तों जो ऑप्शन नंबर डी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, which type of method given in this picture under tournament. इसमें कहा जा रहा है दोस्तों हमें एक पिक्चर दिया गया है जो कि दोस्तों एक टूर्नामेंट का है, लेकिन वो कौन सा टूर्नामेंट का पिक्चर है ऐसा हमें इसमें आइडेंटिफाई करना है। तो इस पिक्चर को देखते ही दोस्तों आपको पता चल गया होगा किस चीज़ का पिक्चर है। तो दोस्तों यह है स्टेयरकेस मेथड का, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, which formula is correct to find out the number of matches in knockout tournament. तो दोस्तों हमें इसे ऑप्शंस को भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। इसमें कहा जा रहा है नंबर ऑफ मैचेस निकालने के लिए नॉकआउट टूर्नामेंट में क्या फॉर्मूला है। तो हमें दोस्तों सिंपल सा पता है, फॉर्मूला है दोस्तों हमारा एन माइनस वन, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, which types of tournament fixture is given in this picture. इसमें कहा जा रहा है दोस्तों हमें एक टूर्नामेंट का पिक्चर दिया गया है, लेकिन वो कौन से टूर्नामेंट का पिक्चर है ऐसा हमें आइडेंटिफाई करना है। तो पिक्चर देखते ही दोस्तों आपको साफ पता चल रहा होगा कि ये नॉकआउट टूर्नामेंट का पिक्चर है। तो इसलिए दोस्तों जो ऑप्शन नंबर डी है वो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा मैच द फॉलोइंग का क्वेश्चन है। तो इसमें कहा जा रहा है, सबसे पहले पूछा जा रहा है ऑर्गेनाइजिंग कमेटी। तो ऑर्गेनाइजिंग कमेटी का क्या दोस्तों काम होता है? इसका काम होता है responsible for organising and smooth running of the tournament. अब पब्लिसिटी कमेटी, तो दोस्तों पब्लिसिटी कमेटी का क्या काम होता है? तो पब्लिसिटी कमेटी का काम होता है दोस्तों spread information about the tournament three और four weeks prior to the tournament. अब मार्केटिंग कमेटी, तो मार्केटिंग कमेटी का दोस्तों क्या काम होता है? तो मार्केटिंग कमेटी का काम होता है purchasing all equipment and other items required for the tournament and ensuring their equality. और ट्रांसपोर्ट कमेटी का क्या काम होता है? तो ensure proper transport facility for the tournament. तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C. Next question दोस्तों हमारा, if number of teams are more and team is less to complete the tournament, which method will choose to conduct the tournament. इसमें कहा जा रहा है दोस्तों अगर बहुत ज़्यादा टीम पार्टिसिपेट कर रही है और टाइम हमारे पास कम है टूर्नामेंट को कंडक्ट कराने के लिए, तो कौन सा मेथड सुटेबल होगा इस टूर्नामेंट को कंडक्ट करने के लिए। तो ऑप्शंस को पढ़ते हैं, A elimination tournament, B league tournament, C single league tournament, D double league tournament. तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर होगा option number A elimination tournament, जिसे हम नॉकआउट टूर्नामेंट भी कहते हैं। तो इसलिए दोस्तों जो ऑप्शन नंबर ए है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये थी दोस्तों हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया क्लास ट्वेल्थ के physical education book unit number one planning in sports के Application based mcqs को। आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल रही होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और अगर आप ऐसी वीडियोस को देखते रहना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए दोस्तों all the best, stay tuned with us.